वाइस देखो चाहे गुलाबी आखे हो या फिर आखे खुली हो या हो बंद या फिर ये जील सी नीली आखे हो या फिर बोलें तो इन आखों की मस्ती के दिवाने हजारों हैं मतलब देखो आखे बहुत इंपोर्टेंट है इन वे और यहाँ पर आ गया है ये नथिंग का फोन, ब्रांड न्यू, नथिंग फोन 2A और यहाँ पर नथिंग इस टॉकि ये जो फोन है ये कुछ इंट्रस्टिंग लेकर आता है तो आज आप इस वीडियो को आखे देखते रहिए और मैं गरता हूँ इसी नथिंग फोन 2A को अन्बॉक्स और आपको बताता हूँ की वाई यहाँ यह फोन बहुत इंपोर्टेंट है और बहुत एक्साइटिंग भी है दिल्सकार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं टेखनीकल घुरू जी चलिए शुरू करते हैं तो इस नथिंग की पाकेजिंग में एक बात हमेशा है कि आपको एक तो काफी इंटरस्टिंग डिजाइन बलता है इस वेरी मिनिमल अधे सेम ताइं वेरी यूनीक आज वेल हमारे बास में यह एड़ पुल टैब है इसको हम कीचते हैं क्लीन यहां पे अंदर हमारे पास में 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 काफी ऐसे फोन लगता है कि जिंदगी जो है वो थूंस दी है ने नीचे गरम लिखते हैं तो हमारे पास में क्या है ओ दिस अगेन हमारे पास में है नातिंग की आइकॉनिक transparent USB C to C cable feels very premium to be honest फिर हमारे पास में है नीचे ये कुछ basic documentation और यहां पर यह चीज भी ऐसी है जो आपको किसी और फोन में कभी नहीं मिलेगी बिकॉज बहुत ही unique style में आने वाला ये sim ejector tool है और ये किसी chemistry lab का मेरे को हिस्सा लगता है but this is again very unique यहां पर हम बात करते हैं इस phone की हटाते हैं इस wrap को okay and it comes out like this oh my god look at this the nothing phone 2a यह white है हमारे पास में black भी है have a closer look और फिर हम बताएंगे कि आखिर या प्यार होगे इससे दिखते हैं फोन के अंदर यहां मेरे पास में इसका black variant भी है वो people who prefer a darker tone लेकिन मुझे जो है वो personally यह white वाला ज्यादा अच्छा लग रहा है मतलब यार तेखो transparency जो है नथिं के DNA में right from the beginning वो हमको दिख रहा है कि हर product में कैसे और refine होती रहती है यहां पर आपको नीचे जो पूरी flex cable मिल रही है नथिं का यहां पर आपको लोगो मिलता है एक red यहां पर आपको एक मिल रहा है square कोने में एक metal plate है जहां पर extra microphone अलब यार this feels really amazing to be honest and guys अगर हम बात करते हैं एक basic you know built overview की या एक basic button points के point of view से तो हमारे पास में एकदम flat sides है और यह भी काफी interesting design approach लेके आती है और especially इस white color में जो एक contrast में आपको buttons मिलते हैं यह दिखने में इस phone को और अच्छा बनाते हैं हमारे पास में right side में यहां पे है side में power lock and lock button ऊपर हमारे पास में है एक secondary microphone left जो है वो लेके आता है यहां पे buttons volume up volume down के लिए और नीचे हमारे पास में है sim tray साथ में है primary microphone USB-C port और speaker grill phone जो है proper studio speakers को support करता है और phone के पीछे अगर आपको बोलूँगा तो काफी interesting design मतलब ऐसा लगदा है कि फोन को दो half में डिवाइड कर दिया है उपर का half is the brain और brain बोलूँगा और यह जो brain है यह एक दुनिया के साथ में community करता है in out के लिए मतलब जो ग्लिफ लाइट से आपको वो भी यही मिल रही है जो ग्लिफ के elements है NFC coil आपको यहां मिल रही है और camera भी यहां मिल रहा है तो capture करना हो यह data यह ट्रांस्मिट करना हो यह गलिफ से कुछ नॉटिकेशन देना हो सारा फोन हिहां से करता है काम और फिर नीचे हमारे बास में तुला से इसा इसा डिदाइन है कामरे के बारे में क्या है डिटेश आपको बताऊंगा आगे बट तो बिगन विद इस फिफ्टी प्लस 50 मेगापिक्सल सेट अप फोन में दोस्तों सामने nothing surprised me and the reason is कि हमको इस price bracket में by the way what we have is a 6.7 inch flexible AMOLED screen और यह दोस्तों full HD plus panel है running all the way up to 120 hertz जहां पे 1300 nits की peak brightness है और अगर आप दिखो कि तो look at the bezels मतलब एकदम symmetrical bezels आपको चारो तरफ मिल रही है और यार यह इस price range में ना मतलब एक बहुती premium feel लेके आता है हमारे बास में Gorilla Glass 5 की protection है और जो selfie camera है यहां पे वो है 32 megapixels का अब बाई इस phone के अंदर क्या है अगर आपको में वो बताऊं तो यहां पे Mediatek का Dimensity 7200 Pro chipset यूज किया है नातिंग ने यह 4 nanometers की उपर based है और यार यह एक बहुत ही interesting processor है इस price bracket में हमारे बास में दो अलग-अलग options है 8GB RAM या फिर 12GB RAM के साथ में जो storage है वो आती है 128GB या फिर 256GB और मतलब मैं बोलूँगा कि काफी एक बहुत interesting optimization नेतिंग ने किया है Mediatek के साथ में जहां पे को engineer किया है 7200 Pro को और यार यह ना phone में दिखता है मतलब जितना fluid यह phone feel हो रहा है जैसे दारे animations चल रहे हैं जितना smart तरीके से यहां पे चीज़े manage हो रही है it's really evident की हाँ बहुत सही आपको एक powerful system मिल रहा है इस price के हिसाब से भी अगर हम बात करते हैं उसना पे बैटरी की तो यह जो phone है मज़े की बात weight is just like 190 grams यह 200 gram से हलका phone है और still इसमें है 5000 mAh की battery और यह support करती है 45 watts की fast charging को तो मतलब यहां पे भी nothing के आज तक की सबसे बड़ी battery आपको इस phone 2A में लगी भी मिल जाती है अगर हम बाते हैं इस software की this is where the real fun is because अगर आप दिखोगे यहां पे जाते कर about phone में तो यह आपको दिख रहा है फिलहाल यह run करता है android version 14 पे जी हां इसमें android 14 नम को मिलता है और 3 generations के android updates और 4 साल तक security updates nothing आपको इस phone में देने वाला है और फिलहाल यहां पे जो हमको मिलता है यह इसका software this is nothing OS version 2.5 और यह जो nothing OS है 2.5 पेसिफिकली बोलता हूं अगर तो यह 2.5.1 यह आपको दिख रहा है nothing OS यह एक नया flavor लेके आता है मतलब जो widgets हैं जो icons हैं जो animations हैं जिस तरीके से एकदम no bloatware एकदम refined आपको जो मिलता है ना complete experience वो बहुत rich काफी premium है और फिर हमारे पास में चीजें हैं बहुत interesting like the glyph interface कि मतलब glyph में आप गए आपने glyph lights को on किया let's say you go to the glyph composer और glyph composer में जाके आप अपनी ringtone सो compose करें मतलब you know all these things मेरे गाल से इस फोन को बहुत premium मनायती है जहां पर अगर आपको constant notification के लिए और अगर कोई favorite contact से या कहीं किसी favorite app से अपको notification आ गया है तो वो एक light जलती रहेगी as a timer यह काम करती है अपने खाना order कर दिया तो वो आपको दिखाएगा या ringtones और जो आप अलग-अलग sound मतलब you know this phone really stands out और अगर हम बात करते हैं performance point of view मतलब अगर आप फोन में games केल रहे हैं तो no problem आप जितने मर्जी games केल रहे हैं फोन जो है वो बहुत अच्छे से काम करता है यहां पर in fact अगर हम फोन को normally use कर रहे है फोन में अगर वीडियो देख रहे है तो all around phone definitely gives you बतलब एक बहुत premium experience at this price and guys यहां पर अब अगर हम बात करते हैं cameras की ना तो यहां पर आपको मिलते हैं जो main camera है it is right here इस तरफ है यहां पर और यह जो camera है यह आता है 50 megapixels के साथ में जहां पर OIS भी है और जो photos है वो definitely काफ यह से tuned है और जो दूसरा camera यहां पर यह है अगें 50 megapixels का ultra wide shots के लिए तो वह नहीं है 50 plus 8 or 50 plus और यहां पर 50 plus 50 को setup मिलता है और यह जो camera placement है यह मेरे कहले से काफ इंडिस्टिंगे विकॉस नो मेंटर आप फोन लोग ऐसे पगड़ते हो ना मतला ऐसे पगड़िया फोटो कीच रहे हो आप ऐसे फोटो कीच रहे हो आप ऐसे पकड़ रहे हो कभी आप अपनी अंगलियों से यहां पर वो नहीं है और जो रिजल्ट्स है वो आपके सामने दूस्तों जो भी इमने इस कैमरा के आपको दिखा रहे हैं तो वो सारे आपके लिए अवेलेबल हैं मतलब मेरे कहाल से गिवन अगें अगें प्राइस ब्राकेट गिवन हाओ दो फोन इस जो एक्सपिरियंस है वो ओवरॉल काफी अच्छा होने वाला है सब्सक्राइब मज़े की बात इस फोन के अंदरा वो है फोन कितना यूनीक बन जाता है विद फिंक्स लाइक दिस ये चीजे किसी और फोन में है ही नहीं तो मतलब सच अनमेजिंग कॉनवेशन स्टार्टर ये जो नथिंग फोन 2 है उसमें बन जाता है और मेरे कहल से यर I would really appreciate nothing for one thing that जो optimization हुआ है na talk about cameras, talk about display, talk about design, talk about software, looks, everything मुझे लगता है कि एकदम perfect balance करके इस nothing phone 2 A को बनाया है और ये phone बनाना बहुत जादा जरूरी था उसका reason के है nothing phone 1 आपको पता है was an amazing device और काफी एक अच्छा phone था phone 2 जो है it went again थोड़ा premium territory में तो जिन लोगों ने phone को यूज किया उनका experience बहुत अच्छा था but to make it even accessible कि मतलब यहां पर लोग जो nothing flavor है उसका मज़ा उठा पाए और price और aggressive रहे ये जो phone है मेरे कहल से it was very important for nothing ताकि जाद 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 लोग जो है वो nothing का flavor तो अगर हम बात करते हैं flavor feel करने की तो बात करेंगे price की और यहां पर तीन अलग वेरियंट्स है जो सबसे पहला वेरियंट है वो है 8GB RAM 128GB storage के साथ में उसकी जिसकी price है 23999 फिर आता है 8 plus 256GB वेरियंट जिसकी price है 25999 फिर आता है 12GB RAM और 256GB storage वेरियंट जिसकी price है 27999 बट अभी कुछ जो offers हो करें चल रहे हैं including card offers and everything जो effective price है starting his phone के 8128 variant के लिए it goes as low as 19999 और मेरे क्याल से 20,000 का phone इस level के screen के साथ इस level के design और features के साथ और performance के साथ मेरे क्याल से such a champion for the price so guys यह है nothing phone 2A आप बदाये what's your take about this phone या आपको क्या लगता है कि nothing को future में क्या करना चाहिए because काफी young brand है और काफी कुछ nothing को सीखना भी है definitely you know going forward so what's your take नीचे comment करते में जुरू बता रहा है video को like share करना मत भूलना मैं आप से मिलता हूँ next video में तो आप में इतना ही जय हिंद वंदे मात्रम